Hello everyone, welcome to my channel. मैं हूं दीप्ति, आपका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। last minute में दिवाली की तैयारी के लिए आपको क्या-क्या ज़रूरी सामान रखना है पहले से, वो मैं आज आपको वीडियो बनाकर रेडी कर रही हूँ। तो सबसे पहले तो आपको जिनकी पूजा करना है उनको अच्छी तरीके से चमका कर रखना है, यानी कि हमारे लक्ष्मी जी और गणेश जी। तो लक्ष्मी जी गणेश जी मेरे पास चांदी के हैं और ये मैंने बिल्कुल साफ कर लिए हैं। ये देखिए, अगर आपके पास ये नहीं है तो कोई बात नहीं, आप किसी भी तस्वीर की, फ़ोटो की या फिर कोई मूर्ति की भी पूजा कर सकते हैं। और इस दिन सबसे ज़्यादा जरूरी होता है सुराती बनाना। ये सुराती आप गेरू से बनाएंगे। जो गेरू होती है, जो ब्राउन कलर की मिट्टी जैसी होती है, उससे हमें बनानी पड़ती है। और इसमें प्लस प्लस करके आपको साइन बनाने पड़ते हैं। और उसके बाद ये लक्ष्मी जी कमल पे विराजमान होती है और इसको आपको, इस चित्र को आपको बनाकर अपनी दीवार पर रेडी करना पड़ता है जहां आप पूजा करने वाले हैं। दो लक्ष्मी जी बनाते हैं हम, एक तरफ तुलसी जी जरूर बनाएं। और आपको यहाँ पर कलश बनाना है धन से भरा हुआ, तो ये बहुत ही शुभ होता है। और इनके माथे पर आप तिलक जरूर लगाएं। इनके ऊपर आप थोड़ा सा आप एक थोड़ा मिठाई लगाकर एक जो चांदी का सिक्का होता है वो उनके माथे पर जरूर चिपकाएं, बहुत ही शुभ होता है। और जो आपने दिए लेके आए हैं वो पानी में जरूर भिगो के रख दें, जिससे कि जब ये इसमें हम तेल भरेंगे तो वो तेल बहुत देर तक भरा रहता है और ये शुद्ध हो जाते हैं। तो जो भी नए वाले दिए हैं उनको एक बार पानी में निकाल लें। आ, मैंने इसको ओवरनाइट के लिए रख दिया था और सुबह इसको निकाल कर किसी साफ कपड़े पर इसको निकाल कर रख देंगे, जिससे कि ये सूख जाएं शाम तक, हमारी पूजा के टाइम तक। और शाम को पूजा आप गोधूली वेला में करें तो बहुत ही शुभ होता है। छः से आठ बजे के बीच में आपको पूजा करना है। ये जो सामान है, जो सब्जी कटी आपको दिख रही है, थोड़ी थोड़ी सी भाजी दिख रही है, ये ताज़ी जो सीजनल सब्जी होती है ये माता को अर्पण की जाती है। ये आपको किसी भी मार्केट में मिल जाएगी जहाँ पर ये पूजा का सामान मिलता है। तो ये मैं लगवा के आ गई थी, इसको मैंने रख दिया अच्छी तरीके से, तो ये शाम को हमारी पूजा में काम में आ जाएगा जब हम आपको जब हम अपनी पूजा करेंगे। यहाँ पर मैं ताज़े फूल लेकर आई हूँ, बहुत सारे फूल हैं ये, लगभग चार से पाँच किलो फूल हैं ये। तो हम अपने घर के बाहर सजाने के लिए इसको इस्तेमाल करेंगे। यहाँ लक्ष्मी जी लेकर आए हैं मिट्टी की और यहाँ पर बातियाँ हैं। ये वाला जो सिंदूर होता है इसमें थोड़ा सा ऑयल या घी मिलाकर हम अपनी पंदरैया बनाएंगे और शुभ लाभ लिखेंगे, महालक्ष्मी सदा सहाय करें ये लिखेंगे और अन्नपूर्णा माँ सदा सदा सहाय करें ये हम लिखेंगे अपनी किचन में। शुभ लाभ लेकर आए हैं। थोड़ा सा बताशा है, यहाँ पना है, ये माला है माता की। यहाँ पर पना जो होता है जो कि चित्र होता है लक्ष्मी गणेश और सरस्वती माँ का। और यहाँ पर छोटी सी झाड़ू है जिसकी हम पूजा करते हैं। और यहाँ पर थोड़ी सी रंगोली के लिए छलनी है और बातियां हैं बड़ी वाली जो कि हमें तेल में पहले से भिगो कर रखनी पड़ती है, इससे जल्दी हमारा काम होता है क्योंकि काफ़ी सारे दिए जलाने पड़ते हैं साथ में ही। तो इसके साथ ही सबसे ज़्यादा जरूरी होता है खील यानी कि लाई।
और नारियल श्रीफल जो होता है वो बहुत ज़रूरी होता है। और जो नारियल होता है इसको आप ज़रूर पूजें, आज के दिन ज़रूर फोड़ना चाहिए। और ये लाई है यानी कि खील है, और इसको हम सारी चीज़ों में भरेंगे जो कि नए नए बर्तन आप लेके आए हो, नए बर्तनों में भरना है। और जो डबुलिया होती है जो कि हम मिट्टी के लेके आए हैं उसमें भरेंगे और इसके ऊपर बतासा ज़रूर रखें आप। कलावा आप माता के चरणों में रखें और फिर पूरे परिवार को वो कलावा आप हाथों में बांधें तो बहुत ही शुभ होता है। इसके साथ ही मैं लेकर आई हूँ दिए, जो कि डेकोरेटिव दिए होते हैं, जो कि बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो ये जो दिए होते हैं ये काफ़ी आसानी से मिल जाते हैं, आजकल ऑनलाइन भी बहुत अच्छी तरह से मिलने लगे हैं। तो ये जो दिए हैं ये लेकर आई हूँ मैं। और ये बंधन वाला होता है जो कि आर्टिफिशियल होता है, क्योंकि हम क्योंकि हमें जो ताज़ा वाला होता है वो तो लगाएंगे ही, जो कि आम के पत्तों का बनाते हैं बंधन वाला, लेकिन वो लगाएंगे साथ साथ इसको भी लगाएंगे। और ये नई कटोरियाँ लेके आ रही हूँ मैं, तो ये नई कटोरियों में मैं खील बताशा भरूंगी। नई बर्तन में ज़रूर भरना चाहिए। और फ्लोटिंग दिए लाई हूँ जो कि हम शुभम पात्रम बनाएंगे तो फ्लोट करते हैं तो बहुत ही सुंदर लगते हैं वो। एक पानी का बहुत बड़ा बर्तन लेके उसमें थोड़े से फूल डालकर और ये जो दिए होते हैं फ्लोटिंग जो कि तैरते हैं वो हम डालेंगे। और जो पूरी पूजा है वो मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ कैसे करना है बिल्कुल सरल तरीके से, तो वो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो आज का ये वीडियो मैं यहीं समाप्त करती हूँ। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर जरूर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।